नमस्कार, मैं हूं डॉली सिंह और आप देख रहे हैं आरडी न्यूज़। करोड़ों हिंदू श्रद्धालुओं का इंतजार हुआ खत्म। 5 अगस्त की तारीख भारत के लिए एक ऐतिहासिक दिन के रूप में दर्ज हो गई है। एक साल पहले इसी दिन गृह मंत्री अमित शाह ने इस फैसले का ऐलान किया था और आज वो स्वप्न साकार होते नजर आ रहा है। जहां हुआ था प्रभु श्री राम का जन्म, वहीं हो रहा है उनका पूजन। राम मंदिर भूमि पूजन की तैयारियों में अयोध्या वासियों ने कोई कसर नहीं छोड़ी। जोरों शोरों से इस भव्य कार्यक्रम की तैयारियां की गई है। पूरी अयोध्या नगरी रंग बिरंगी रोशनियों से नहाई हुई है। घाट सजे हुए हैं। पचास से भी अधिक जगह रंगोली बनाई गई है। रामलला के मंदिर के आसपास जितने भी दुकानें हैं उन सबको पीले वस्त्रों से सजाया गया है, मानो जैसे अयोध्या वासियों के लिए दीपावली का पर्व हो। लोग खुशी से झूम उठे हैं। कई स्थानों में कीर्तन भजन का भी आयोजन किया गया है। सूत्रों से पता चल रहा है कि रामदेव बाबा और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ नौ बजकर तीस मिनट में ही अयोध्या पहुंच चुके थे और विभिन्न साधु संतों से उनका मिलना भी हो गया था। बताया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली से पहले लखनऊ पहुंचे और लखनऊ से अयोध्या हेलीकॉप्टर के जरिए ग्यारह बजकर बीस मिनट पर पहुंच चुके थे। उनके स्वागत में अयोध्या के पांच विधायक शामिल हुए। सड़क के दोनों ओर इक्यावन सौ कलश में दीप जलाकर pm modi का स्वागत किया गया। पहले नरेंद्र मोदी हनुमानगढ़ी पहुंचे, वहां उन्होंने हनुमान जी की पूजा अर्चना की, उनके भूमि पूजन की अनुमति मांगी। मान्यता है कि हनुमान अयोध्या के अधिष्ठाता हैं, इसलिए उनके निशान की पूजा पूजन के साथ निर्माण कार्य शुरू किया गया। हनुमानगढ़ी के चारों दिशाओं का परिक्रमा करते हुए मुख्य द्वार तक पहुंचे। ये बहुत ही ऐतिहासिक क्षण है। उनतीस साल बाद पीएम नरेंद्र मोदी राम जन्मभूमि के परिसर में प्रवेश किए, फिर मंत्र उच्चारण, पूजा अर्चना करते हुए रामलला के दर्शन किए, जहां पे श्री लक्ष्मण, माता सीता की प्रतिमा भी विराजमान थी। पीएम नरेंद्र मोदी ने पारिजात का पौधा लगाया, जिसे हिंदू धर्म में बहुत ही खास स्थान प्राप्त है। इसके बाद नरेंद्र मोदी जी उस स्थान पर पहुंचे जहां पे भूमि पूजन की भव्य अनुष्ठान किया गया। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए हवन में एक दूसरे से तीन मीटर की दूरी रखी गई। हवन में मोदी सहित राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मोहन भागवत और योगी जी भी उपस्थित थे। पुष्प मंत्र उच्चारण के साथ हवन का कार्यक्रम।